हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो मैं आज आपको बिहार दारोगा परीक्षा जो 22-12-2019 को होगी, किस विषय से कितना प्रश्न पूछा जाएगा, इसको मैं विस्तार से बताऊंगा। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक, नए लोग सब्सक्राइब और बेल का आइकन बटन दबाना ना भूलें। तो मैं आपको इसलिए बहुत सारे जो नए लड़के हैं जो पूर्व में परीक्षा नहीं दिए हैं या पूर्व में परीक्षा दिए हैं, उनको आइडिया नहीं है, याद नहीं है कि कितने प्रश्न हैं जो कि लगभग आए थे, तो उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। और इसलिए होगा क्योंकि ज़्यादातर नए लड़के को आइडिया ही नहीं है कि मैथ पढ़ूँ, मैथ आता नहीं है तो क्या, तो क्वेश्चन भी नहीं देखें, तो तैयारी है जो कि अब क्योंकि बहुत कम समय बचा हुआ है, मात्र है जो कि आज लगभग 10 से 12 दिन है जो कि लगभग बचे हुए हैं। तो इन इस किस विषय से कितना प्रश्न आते हैं इसके विषय में जानकारी होना ज़रूरी है, क्योंकि कम से कम लास्ट समय में किस पर ज़्यादा जो तैयारी है उसको ध्यान देना है। तो सबसे ज़्यादा मैं सीरियली वाइज जिस जिस विषय में सबसे ज़्यादा प्रश्न आए उसके बारे में लिखा हूँ। तो करेंट अफेयर्स के 20 प्रश्न आते हैं। तो करेंट अफेयर्स जहाँ तक बात है कि कहाँ से पढ़ना है, तो करेंट अफेयर्स क्योंकि 18 में जो परीक्षा हुई थी उसको 17 का भी करेंट अफेयर्स पूछा था, तो आप समझ सकते हैं कि क्योंकि वो परीक्षा मार्च में हुई थी इसलिए 17 भी जाना ही लाजमी था। तो निश्चित रूप से आपको ये आपको पूरी 18 की जनवरी से 2018 से लेकर अभी तक जो ये 18 कर रहे हैं, सॉरी 19 का तो पूरा पढ़ना ही है जनवरी 2019 का, और साथ साथ है जो कि 18 भी अगर आप कवर्ड करते हैं, खासकर आप नवंबर दिसंबर तक, तो निश्चित रूप से आपको ऐसे 100% आपको तैयारी करनी है। जनवरी 2019 से लेकर अब तक का करंट अफेयर्स तो बिल्कुल ही नहीं छोड़ना, और अगर उससे भी ज़्यादा थोड़ा सा पीछे जाना है तो आप नवंबर दिसंबर के करंट अफेयर्स 2018 के ज़रूर पढ़ लें। और किससे पढ़ें, क्योंकि अब तो बहुत कम समय, तो आप कम जो भी किताब पढ़ें, चाहे वो अरिहंत की हो, स्पीडी हो, आप उसको रिवीजन करें। अगर जो लड़के अभी तक करंट अफेयर्स छुए भी नहीं हैं तो कम से कम हर महीना एक, कम से कम जनवरी 2019 से अभी तक एक एक बार दो दो बार रिवीजन जरूर कर लें, जिससे कम से कम 4 ऑप्शन में एक पकड़ा सकता है। दूसरा है भूगोल के प्रश्न। भूगोल के प्रश्न 18 प्रश्न रहेंगे, और ये कैसे मतलब किस प्रकार के बहुत ज़्यादा टफ नहीं रहता है, लेकिन आपको भूगोल जो जी सेट प्रैक्टिस करते हैं उसी के अनुसार ही रहेगा। विज्ञान में कितने प्रश्न रहेंगे तो 16 प्रश्न लगभग रहेंगे। सामान्य अध्ययन में 12 प्रश्न। सामान्य अध्ययन मतलब इसमें मान लीजिए कि अगले बार जो पूछा था एन एस डी एल का फुल फॉर्म हो गया या कंप्यूटर से या संगीत से, तो मैंने इसीलिए सामान्य अध्ययन के 12 प्रश्न टोटल इसमें बताए। इतिहास के 12 प्रश्न, तो इतिहास के आपको 12 प्रश्न रहेंगे, और ये जो रहेगा वो आधुनिक और मिक्स रहेगा, ऐसा नहीं कि बीपीएससी की तरह सिर्फ आधुनिक पर ही जोर दिया जाएगा, ये नॉर्मल जीके रहेगा, वो मध्यकालीन से भी रहेगा और प्राचीन से भी रहेगा। मतलब इसके लिए विशेष अध्ययन नहीं, मतलब सेट प्रैक्टिस जिनकी जितनी तैयारी अच्छी है वो उनको उतनी होगी। उसके बाद आते हैं अर्थव्यवस्था। अर्थव्यवस्था में आपको बारह प्रश्न रहेंगे जो लगभग अगर कहा जाए तो करंट अफेयर्स टाइप के ही रहेंगे, एक साल दो साल के रहेंगे, योजना के बारे में रहेगा। और तो नागरिक शास्त्र से है जो कि दस प्रश्न रहेंगे, तो टोटल है जो कि आपको इस तरह सौ प्रश्न आएँगे। और ये मतलब इतने ही प्रश्न आएँगे नहीं, लेकिन एक अनुमान जो है, क्योंकि पूर्व की परीक्षाओं के आधार पर ये अनुमान है, तो आप इस तरह से आप कह सकते हैं मैथ बिल्कुल ही नहीं आता है पीटी में, और जीरो रहेगा इसमें, इसलिए। और मार्क्स कितने रहेंगे, दो सौ मार्क्स के रहेंगे। तो एक प्रश्न है जो कि दो अंकों का रहेगा और वन फिफ्थ है जो कि निगेटिव रहेगा। मतलब क्या हो गया कि आप एक प्रश्न अगर गलत करते हैं तो आपको पॉइंट फाइव मार्क्स कट जाएगा, वन फिफ्थ है, पॉइंट फोर मार्क्स कट जाएंगे, सॉरी, क्योंकि दो अंकों का है, निगेटिव मार्किंग की परीक्षा है। और जहाँ तक बात है कि किस तरह बनाना है निगेटिव मार्किंग में, कितने प्रश्न बनाया जाए, तो निश्चित रूप से आप है जो कि कम से कम है जो कि अस्सी से नब्बे कोशिश करें कि टच करें। अगर उससे कम करते हैं तो निश्चित रूप से आपके सिलेक्शन से बाहर होने की। और बहुत सारे लोग कहते हैं कि मैं साठ ही बनाया, साठ ही सही हो गए या पाँच गलत, तो, तो मैं मेरा भी जो एक्सपीरियंस है इस फील्ड में कि आपकी गलत होंगी, लेकिन क्योंकि ये रेलवे की एग्ज़ाम वन फिफ्थ है, आपको ये ध्यान देना है। रेलवे में वन थर्ड था, बी एस एस सी में वन फोर्थ होता है, इसमें वन फिफ्थ है। तो आप इसमें ट्राई आप एक्स्ट्रा ले सकते हैं और वही लड़के सक्सेस करते हैं जो ज़्यादा बना, कम बनाने से कोई फ़ायदा नहीं, आपका रिजल्ट ऐसे भी अगर आपकी तैयारी अच्छी नहीं है कम बनाएंगे तो ऐसे भी रिजल्ट आनी नहीं है। तो निश्चित रूप से कम से कम है जो कि एटी से नाइन्टी ज़रूर बनाएं, और बनाने से इसलिए नहीं क्योंकि वन फिफ्थ है, इसीलिए आप एट्टी से नाइन्टी कम से कम, और नाइन्टी से भी टपते हैं तो कोई बात नहीं है, उससे कोई विशेष असर निगेटिव के असर पर नहीं पड़ेगा। जो चालाक लड़के रहते हैं वो लगभग कंप्लीट बनाते हैं, नब्बे से पंचानवे या हंड्रेड भी बनाते हैं। उसके बाद है कट ऑफ मार्क्स है जो कि पहले मैं पूर्व में जो परीक्षा हुई थी उसके कट ऑफ एनालिसिस मेल का, जनरल मेल का कितना था, तो एक सौ नौ, मतलब क्या हो गया लगभग है जो कि पचपन प्रश्न है जो कि निगेटिव काट कर उन्होंने सही किया था, सौ में पचपन। उसके बाद फीमेल का कितना गया था तो तिरसठ दशमलव छः, मतलब फीमेल है जो कि सिर्फ क्वालिफाई मार्क्स है यहाँ, क्योंकि पहली बार आरक्षण दिया गया था तो निश्चित रूप से ज़्यादा कम थी। मेल में है जो कि वही लगभग है जो कि बावन क्वेश्चन है जो कि इसमें सही, मतलब एक सौ तीन मार्क्स, दो सौ में एक सौ तीन मार्क्स है। और फीमेल की साठ है बीसी की, मतलब सिर्फ तीस परसेंट है। और ईबीसी में भी तीस परसेंट है और एस सी एस टी के फीमेल में भी तीस परसेंट। तो ये चीज़ ध्यान रखें क्योंकि पहली बार हो रही थी और महिलाओं में तो निश्चित रूप से इस बार थोड़ा सा कट ऑफ ज़्यादा होगा। और ईबीसी का जो है वो लगभग पचास परसेंट थे और एससी के भी लगभग पैंतालीस परसेंट आपको सही करने थे निगेटिव काट कर।
तो ये तो हो गया आपको प्री के पूर्व से। तो अब क्या अनुमान है कि किस तरह के कट ऑफ, हालांकि क्वेश्चन पर निर्भर है, लेकिन एक आइडिया जो रहेगा कट क्वेश्चन का पैटर्न से कि ये जनरल के है जो कि लगभग 110 मार्क्स इस बार रहेंगे इस बार भी, और क्योंकि सीटों की संख्या अगले बार 1717 थी, इस बार कितनी है 2404 है। तो निश्चित रूप से क्योंकि चौबीस ये चौबीस सौ चौबीस पद है, क्योंकि चौबीस सात सौ लगभग ज़्यादा है, तो कट ऑफ मार्क्स जनरल के 110 मार्क्स रहेंगे, बीसी के 105 मार्क्स, ईबीसी के 100 मार्क्स, एससी एसटी के 90 और जनरल फीमेल के 70 रहेंगे, और इसी के आसपास है जो कि बीसी के रहेंगे। तो निश्चित रूप से आपको इतना कम से कम करना पड़ेगा और तैयारी, क्योंकि निगेटिव है तो वो, और क्योंकि अभी इससे 20 गुना है जो कि रिजल्ट देना है, तो निश्चित रूप से क्योंकि उसके बाद फिजिकल भी होगा, इसलिए कट ऑफ है जो कि कम जाएगा। और इत-, इतना भी लाना इतना आसान नहीं है, इसके लिए आपको तैयारी बढ़िया तैयारी करनी पड़ेगी। और जहाँ तक बात है कि ये 22 मार्च को जब जाएं तो कम से कम एक आइडेंटिटी कार्ड ज़रूर ले जाएं। बहुत सारे लोग पढ़ तो लेते हैं एडमिट कार्ड में या पढ़ते भी नहीं हैं, हड़बड़ी में चले जाते हैं, इसलिए पहले से ही उसका एडमिट कार्ड और अगर संभव हो तो दो फ़ोटो भी ज़रूर ले जाएं। और आईडी कार्ड का भी फ़ोटो कॉपी, बहुत सारे लोग सेंटर पर फ़ोटो कॉपी, फ़ोटो कॉपी का कोई महत्व नहीं होता। आप आईडी को ओरिजिनल रखें, उसके साथ फ़ोटो कॉपी रखें तब तो वैल्यूएशन है, लेकिन सिर्फ फ़ोटो कॉपी भी ले जाकर तो वो वहाँ बहस का केंद्र बन जाता है और आपको फिर परीक्षा में डिस्टर्बेंस होगी, आपको लिखवाना पड़ेगा। तो निश्चित रूप से आप आइडेंटिटी कार्ड तो ज़रूर, और एक घंटा जो है आपको जिस तरह से ढाई बजे से एग्ज़ाम की नहीं का है तो वो एक बजे, तो मतलब डेढ़ घंटा आपको पहले पहुंचना है, तो ये अच्छी बात है क्योंकि आप सेंटर पर पहुंचेंगे और जितनी आप पहले पहुंचेंगे उतना एडजस्टमेंट अच्छा होता है। जिस तरह आप क्रिकेट में देखते होंगे कि पहले से ही प्रैक्टिस शुरू की, उसी तरह आप जितना लोग जो लोग लेट जाते हैं, हड़बड़ा कर जाते हैं, उनकी परीक्षा में उतनी ही घबराहट रहती है। इसलिए सही टाइमिंग दिया है, रिपोर्टिंग टाइम है जो कि डेढ़ घंटा पहले दिया है कि आप पहुँच कर है जो कि सारी चीज़ आप वहाँ एडजस्ट कर सकते हैं कि मेरा ये सेंटर है, मेरा ये परीक्षा हॉल है और इसमें मुझे यहाँ बैठना है। तो निश्चित रूप से ये आपको काफ़ी लाभदायक होगा। और, और रंगने के जहाँ तक बात है कि बहुत सारे लोग हैं जो कि क्वेश्चन में टिक मार कर लगाते हैं, तो बहुत सारे लोग हैं जो कि डायरेक्ट ही रंगते हैं। तो रंगने से पहले एक बार हड़बड़ाहट ना रख करें। और जिनकी अगर घर में भी प्रैक्टिस करते हैं गोला मारने की तो निश्चित रूप से उनको काफ़ी लाभदायक होगा। और नए लड़कों खासकर इसमें ज़्यादा गलतियाँ होती है रंगने का, किसी क्वेश्चन का आंसर और किसी क्वेश्चन में रंगते, तो इसको सावधानी से रंगे और रंगते समय एक बार ब्रेन को ज़रूर देखें कि मैं सही रंग रहा हूँ कि नहीं रख रहा हूँ। तो ये आपको काम, तो ये कट ऑफ मार्क्स रहे और किस विषय से किस उम्मीद है कि आपको काफ़ी लाभ पहुँचेगा। इसी तरह मैं आपको आगे भी वीडियो बनाता रहूँगा। इसके साथ धन्यवाद।